हथियार से विध्वंस करने वाला राक्षस होता है, हथियार से विध्वंस रोकने वाला भगवान होता है। ये भगवान अच्छा नहीं है, जिद्दी है।
अरे वाह, ये तो बड़ी प्यारी लग रही।
ये इस घर की न्यू मेंबर हरामी बहू, हमारी बहू।
नमस्कार दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे teribaatonmeinaisauljhajiya, eagle और Lal Salaam के दस दिनों के box office collection. वहीं बात करेंगे fighter के पच्चीस दिनों के कलेक्शन और kuch khatta ho Jaye के तीन दिनों के box office collection के बारे में। तो आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दे। तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं teribaatonmeinaisauljhajiya के दस दिनों के box office collection के बारे में, जिसके लीड रोल में आपको Shahid Kapoor के साथ कृति सेनन दिख रही हैं। वहीं इसका पहले हफ्ते का कलेक्शन देखा जाए यानी कि पहले सात दिनों का, तो चौवालीस करोड़ पैंतीस लाख की कमाई की थी अपने इंडिया से सिर्फ एक हफ्ते में। वहीं अगर बात करते हैं इसके नौवें दिन यानी कि सैटरडे का कलेक्शन देखा जाए तो यहाँ पे सैटरडे नौवें दिन चार करोड़ पचहत्तर लाख की कमाई कर रही है। वहीं अगर आज का कलेक्शन देखा जाए तो आज भी साढ़े पाँच करोड़ की कमाई कर रही है। टोटल अगर बात करते हैं दस दिनों में इंडिया से कलेक्शन तो संतावन करोड़ पचास लाख हो जाता है। इंडिया ग्रॉस कलेक्शन अड़सठ करोड़ हो जाता है और ओवरसीज से भी चौंतीस करोड़ की कमाई कर चुकी है। टोटल अगर वर्ल्ड वाइड देखा जाए तो एक सौ दो करोड़ की कमाई करके एक सुपरहिट मूवी साबित हो चुकी है। तो चलिए अब जानते हैं fighter के पच्चीस दिनों के box office collection के बारे में। तो Siddharth Anand के डायरेक्शन में बनने वाली fighter, जिसके लीड रोल में आपको Hrithik Roshan के साथ deepika padukone और Anil Kapoor दिख रहे हैं। वहीं बात करते हैं इसके कलेक्शन की, तो fighter ने अपने पहले ही हफ्ते में एक सौ छियालीस करोड़ पचास लाख की कमाई की थी। वहीं दूसरे हफ्ते का कलेक्शन इकतालीस करोड़ रहा था और अपने तीसरे हफ्ते में चौदह करोड़ बीस लाख की कमाई की थी। अभी भी काफ़ी अच्छा कलेक्शन कर रही है अपने, जो कि सैटरडे चौबीसवें दिन का कलेक्शन देखा जाए तो एक करोड़ पैंसठ लाख की कमाई की। वहीं अगर आज का कलेक्शन देखा जाए तो आज भी अढ़ाई करोड़ की कमाई कर रही है अपने पच्चीसवें दिन। वहीं बात करते हैं टोटल पच्चीस दिनों में इंडिया से कलेक्शन तो दो सौ छह करोड़ सत्तर लाख हो जाता है। इंडिया ग्रॉस कलेक्शन दो सौ अड़तालीस करोड़ हो जाता है और ओवरसीज से भी अंठानवे करोड़ की कमाई कर चुकी है। अगर वर्ल्ड वाइड देखा जाए तो तीन सौ छियालीस करोड़ की कमाई कर चुकी है। तो अब बात करते हैं kuch khatta ho Jaye के तीन दिनों के box office collection के बारे में, जिसके लीड रोल में आपको गुरु रंधावा के साथ सई मांजरेकर और अनुपम खेर दिख रहे हैं। वहीं बात करते हैं इसके कलेक्शन की, तो पहले दिन का अगर कलेक्शन देखा जाए तो पच्चीस लाख के साथ शुरुआत की थी। वहीं दूसरे दिन यानी कि सैटरडे का कलेक्शन बयालीस करोड़ रहा था। वहीं अगर आज का कलेक्शन देखा जाए तो आज भी करीब करीब पचहत्तर लाख की कमाई कर रही है। टोटल अगर तीन दिनों में इंडिया से कलेक्शन देखा जाए एक करोड़ बयालीस लाख हो जाता है। अगर वर्ल्ड वाइड देखा जाए तो एक करोड़ पचहत्तर लाख की कमाई कर चुकी है तीन दिनों में। तो चलिए अब जानते हैं मास महाराजा Ravi Teja के ईगल के दस दिनों के box office collection के बारे में। तो चलिए बात करते हैं पहले सात दिन यानी कि एक हफ्ते का कलेक्शन देखा जाए तो इक्कीस करोड़ पैंसठ लाख की कमाई की अपने एक हफ्ते में। वहीं अगर बात करते हैं नौवें दिन का कलेक्शन यानी कि सैटरडे का कलेक्शन देखा जाए तो करीब करीब साठ लाख की कमाई कर रही है सिर्फ इंडिया से। वहीं अगर बात करते हैं इसके दसवें दिन का कलेक्शन, तो आज अपने दसवें दिन इंडिया नेट कलेक्शन से करीब करीब एक करोड़ की कमाई करने वाली है। टोटल अगर दस दिनों में इंडिया से कलेक्शन देखा जाए तो तेईस करोड़ बेरासी लाख हो जाता है। अगर वर्ल्ड वाइड देखा जाए तो तीस करोड़ की कमाई कर चुकी है। तो देखना होगा कि आगे चल के कितना कलेक्शन कर रही है। यह एक मूवी फ्लॉप ही साबित हो चुकी है क्योंकि इसका बजट करीब करीब अस्सी करोड़ है, तो उसके हिसाब से ये काफ़ी ज़्यादा कम है और यह मूवी एक फ्लॉप साबित हो चुकी है। वहीं अगर बात करते हैं सुपरस्टार rajnikant के Lal Salaam के दस दिनों के कलेक्शन की, तो इसका भी अपने पहले हफ्ते में कलेक्शन रहा था मात्र पंद्रह करोड़ आठ लाख। वहीं अगर बात करते हैं सैटरडे यानी कि नौवें दिन का कलेक्शन, तो महज चालीस लाख की कमाई की अपने सैटरडे के दिन। वहीं अगर आज का कलेक्शन देखा जाए तो आज भी करीब करीब अस्सी लाख के आसपास की कमाई कर रही है। टोटल अगर दस दिनों में इंडिया से कलेक्शन देखा जाए तो सोलह करोड़ पचास लाख हो जाता है। अगर वर्ल्ड वाइड देखा जाए तो चौबीस करोड़ पचास लाख की कमाई कर चुके हैं, जो कि इसका बजट था करीब करीब नब्बे करोड़ था, उसके हिसाब से काफ़ी कम है और यह भी मूवी एक फ्लॉप साबित हो चुकी है। तो देखना होगा कि आगे चल के कौन सबसे अच्छा कलेक्शन कर पाती है। तो आपको क्या लगता है कि teribaatonmeinaisauljhajiya आगे चल के कितना कलेक्शन करने वाली है, कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।